नमस्कार, हम लोग बात करते हैं आज इस छोटे से वीडियो के अंतर्गत उत्तर प्रदेश गुंडा अधिनियम क्या है, जिसको 1970 में बनाया गया था। आपने गुंडा शब्द हम सभी ने अपने जीवन में सुना होगा, लेकिन गुंडा का जो है कानूनी प्रावधान क्या होता है। गुंडा मिथुन चक्रवर्ती की एक मूवी भी है, काफ़ी बेहतरीन मूवी है, और एक मूवी और भी आई थी जिसको कहा जाता है गुंडे, गुंडे नाम से, जिसमें प्रियंका चोपड़ा ने पुलिस का रोल किया था। तो आ, मैं बताता हूँ कि आज उत्तर प्रदेश जो गुंडा अधिनियम 1970 का कानूनी प्राविधान क्या है। तो इसकी जो धारा दो है, धारा दो में परिभाषा दी गई है कि आखिर गुंडा होता क्या है, गुंडा कहते किसको हैं। गुंडा वैसे तो आप लोग सुनते होंगे मनचले किस्म के लोग होते हैं, लेकिन इसका कानूनी जो, जो लोग कानून क्योंकि जो भी कोई अपराध होता है, जब वो ट्रायल चलता है कोर्ट के अंदर, तो वहाँ कुछ धाराएँ होती हैं, उसके तहत ये जज किया जाता है कि कोई व्यक्ति गुंडा है या नहीं है। अगर तो कुछ इसमें पॉइंट दिए गए हैं धारा दो के अंतर्गत, जो गुंडा अधिनियम 1970 की धारा दो है, इसमें गुंडा को परिभाषित किया गया है कि आखिर गुंडा है कौन सा व्यक्ति। तो इसमें कुछ पॉइंट लिखे गए हैं जो नीचे लिखे गए हैं, जैसे कुछ आईपीसी की धाराएँ लिखी गई हैं। आईपीसी की कुछ धाराएँ हैं जैसे तिरपन, एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन क्या है, एक सौ तिरपन क्या का खा, ये जो जाति और धर्म के नाम पर हिंसा लोग फैलाते हैं ना, तो ऐसे कोई अपराध करता है। या दो सौ चौरानबे, दो सौ चौरानबे में क्या है, अश्लीलता, अश्लील गाने या कोई ऐसा साहित्य ऐसा कोई करता है ना, या फिर आईपीसी का अध्याय पंद्रह, सोलह और बाईस, तो ये जो पंद्रह, सोलह और बाईस तक के जो चैप्टर्स हैं आईपीसी के, ये क्या है, विभिन्न जघन्य और सग, आ, कुछ जो है जो बहुत मोटे किस्म के अपराध होते हैं उनसे डील होता है। तो ऐसे अपराध जो कोई करता है, आईपीसी का पंद्रह सोलह ये चैप्टर आप लोग के बुक में देखिएगा, इसमें आपको जैसे जानेंगे तो इसके तहत कोई अगर अपराध करता है तो उसको भी गुंडा कहा जाता है। उसके बाद जो किसी स्त्री या लड़की के साथ अनैतिक देह ना देह व्यापार, आपको पता ना, वैश्यावृत्ति करता है या करवाता है ना, तो वो भी क्या है, गुंडा के अंतर्गत आता है। और जो एक्साइज एक्ट ना 1900, जो अब इसमें कुछ अधिनियम और कुछ धाराएं दी गई हैं जिनके तहत कोई भी व्यक्ति अगर आरोपी पाया जाएगा, जो नीचे लिखे गए हैं पॉइंट्स, उसको हम गुंडा कहेंगे। जैसे कोई एक्साइज एक्ट 1910 का उल्लंघन करता है, कोई सार्वजनिक धूत अधिनियम का, आयुध अधिनियम की धारा 25-27 का कोई अपराधी है, ठीक, या धारा 29 का कोई अपराधी है, या जिसकी सामान्य ख्याति दुस्साहिक और समुदाय के लिए खतरनाक रही है ना, समाज के लिए कोई खतरनाक व्यक्ति है, जो महिलाओं या लड़कियों को चिढ़ाने के लिए खतरनाक व्यक्ति होने की ना, जो दलाल होता है ना, तो ऐसे व्यक्ति को गुंडा कहा जाता है। जो घर पर कब्जा करना चाह रहा हो, या फिर जो साहूकारी विनिमय एक्ट 1976 के अधीन अपराधी हो ना, और जो विधि विरुद्ध, जो विधि विरुद्ध क्रियाकलाप अधिनियम उन्नीस सौ छाछठ के और वन्य जीव उन्नीस सौ सत्ताईस।
अधिनियम के तहत दंडनीय अपराध होना, वन्य जीवों पर भी जो प्रहार करता है ना, उनको सताता है, तो वन्य जीव अलग से अधिनियम है, ये हम लोग कभी फुर्सत मिलेगा तो देखेंगे। और जो विधि विरुद्ध काम करता है ना, विधि के विरुद्ध जाकर लोक शांति को भंग करता है, ऐसे व्यक्तियों को गुंडा कहा जाता है। जो गोवध निवारण अधिनियम ना, उत्तर प्रदेश में एक गौ की हत्या को रोकने के लिए अधिनियम बना गया है, जो उसमें जो है पशुओं के प्रति क्रूरता करता है ना, उस उस अधिनियम का जो उल्लंघन करता है, या फिर जो बा, बा, बालों से श्रम कराता है, बंधुआ मजदूरी कराता है, यौन शोषण करता है ना, या दुर्व्यवहार करता है, तो ये सब गुंडा की परिभाषा के अंतर्गत आते हैं। तो धारा दो में क्या है, गुंडा की परिभाषा। उसके बाद हम लोग जल्दी से देखते हैं धारा तीन, जो बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है। इस अधिनियम की जो जान है वो धारा तीन ही है। जो धारा तीन जानना बहुत आवश्यक है। इसमें धारा तीन में मोटा मोटा आप ये जान जाइए कि जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का मतलब जो डीएम साहब होते हैं, डीएम को ये अधिकार होता है कि कोई भी व्यक्ति अगर गुंडा है तो उस व्यक्ति को जिले से बाहर निकाला जा सकता है ना। गुंडों का बहिष्कासन, उसे जिले से उसकी जिला बदल कर दिया जाएगा। हिंद आम भाषा में इसको कहते हैं जिला बदल, उसको अपने जिले से निकाल दिया जाएगा। और कितने दिनों के लिए निकाला जाएगा, कम से कम छः महीने के लिए। तो अगर जब भी जिला मजिस्ट्रेट को ये प्रतीत होता है, जिला अधिकारी को ये प्रतीत होता है, या फिर जो वहाँ पे न्यायालय में उसको भी मजिस्ट्रेट कहते हैं, तो जब ऐसी कंडीशन आती है तो और कोई व्यक्ति अगर गुंडा है तो जिले या किसी भाग में उसकी गतिविधियों से क्या है, किसी जान या माल या संपत्ति, जैसे आप गुंडा हैं, अगर अगर आप गुंडा की जो धारा दो है उसके तहत अगर आप आते हैं, जो गुंडा अधिनियम की में जो गुंडा की परिभाषा है अगर उसके अंतर्गत आप आते हैं, मतलब अगर आप गुंडा हैं और डीएम को ये लग रहा है कि जो जिला है उसमें आप अशांति फैला रहे हैं, वहाँ पर लोगों को जान माल की आपसे जो है असुरक्षा फील होती है ना, या फिर ऐसा विश्वास आपके ऊपर है कि आप जो धारा दो है ना, धारा जो दो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, उसके खंड का खा एक से लेके जो अपराध दिए गए हैं उसमें गिनाए गए हैं, ऐसे अपराध के जो है में आप संलिप्त पाए जाते हैं, या आपसे ऐसी आशंका की जाती है कि डीएम आके चल के आप जो है ज़िले की शांति को भंग करेंगे ना, तो आप जो है या संपत्ति के क्षेम के संबंध में कोई बहुत बड़ा कब्जा उब्जा करने के लिए आप तत्पर हैं ना, और विधि जो है आशंका है आपके ऊपर कि आप जो है लोक शांति को भंग करेंगे, तो ऐसे जो कंडीशंस हैं आपको ऐसी कंडीशन में जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं आपके ऊपर कार्रवाई कर सकते हैं जिला बदल की ना, आपको जिला से निष्कासित किया जा सकता है। उस व्यक्ति को जिसके विरुद्ध इस धारा के अधीन आदेश देने का प्रस्ताव हो या अपनी पसंद के वकील से परामर्श करने और उसके द्वारा परिरक्षित किए जाने का अधिकार होगा, तथा जब तक जिला मजिस्ट्रेट द्वारा अभिलिखित किए जाने वाले कारणों से उनकी राय में उसकी तदर्थ प्रार्थना परेशान या विलंब करने के प्रयोजन से ना की गई हो, उसे यदि वह ऐसा मतलब अगर आपके ऊपर जब कार्रवाई होगी तो आप अगर वकील से मिलना चाहें, परामर्श लेना चाहें अपने बचाव के लिए, तो आपको समय दिया जाएगा, आपको एक दो वार्निंग भी दिया जाएगी, नोटिस भी दिया जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी आप अगर नहीं सुधरते हैं तो आपका जिला बदल जिला से निष्कासित कर, कर दिया जाएगा ना, और आपको एक अवसर भी प्रदान किया जाएगा। तदुपरांत लेकिन उसके बाद भी जिला मजिस्ट्रेट अपना यह समाधान करने पर उपधारा एक के खंड का, खा और गा में उल्लिखित शर्तें विद्यमान हैं लिखित आदेश द्वारा। उसके बाद आपके नाम एक लिखित आदेश आएगा कि भैया उसे यह निर्देश दे सकता है कि वह ऐसे मार्ग से यदि कोई निर्दिष्ट किया जाए और ऐसे समय के भीतर जैसा आदेश में निर्दिष्ट किया जाए जिले या उसके भाग में तब तक प्रवेश ना करें जब तक कि छः माह से अनाधिक ऐसी अवधि जो आदेश में निर्दिष्ट की जाए समाप्त ना हो जाए। मतलब उसके बाद आपको एक लिखित में आदेश दे दिया जाएगा डीएम के द्वारा और आपको जिले के किसी भी भाग में आपको छः महीने तक कम से कम नहीं आना है। ए ठीक, तो ऐसे व्यक्ति से ऐसी अवधि से समय पर ना, मतलब आपको क्या है, आ, ये भी कंडीशंस हैं। अगर आपको डीएम चाहेंगे किसी उस पर जब अपनी गतिविधियों की सूचना देने या स्वयं उपस्थित होने अथवा दोनों कार्य करने की तब तक के लिए अपेक्षा कर सकता है। मतलब जिला बदल आपका हो गया है, लेकिन डीएम आपको कोई कार्रवाई के लिए जिला में बुलाएगा तो आप आएंगे, अन्यथा आप नहीं आएंगे, क्योंकि आपसे ज़िले में क्या है, खतरा है, आपको उस भाग में क्या है, उस स्थान पे आपसे खतरा है, लोक संपत्ति को खतरा है या लोक शांति को आप भंग कर सकते हैं, तो आपके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। और उसके बाद में जब तक कि छः माह से अनधिक ऐसी अवधि जो मतलब आपको छः माह के लिए एक बार में जिला बदल आपकी हो जाएगी, आप इतना याद रखिएगा। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं धारा दस के बारे में। धारा दस जो है गुंडा अधिनियम की, ये दंड से संबंधित है कि दंड क्या होगा, तीन वर्ष का कठिन कारावास जो छः माह से कम का नहीं होगा, प्लस जुर्माना भी लगाया जा सकता है। मतलब आपको छः माह का दंड तो दिया ही दिया जाएगा, जिसको जो है तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है। लेकिन जो धारा दस है इसमें अगर अपराधी आप धारा तीन, चार और छः के तहत होते हैं तब तो तीन तो हमने डिस्कस कर लिया है ना कि आपके जिला बदल कर दिया जाएगा, जिले से बहिष्कासन कर दिया जाएगा आपका, तो ये धारा तीन हो गई। लेकिन धारा चार, पाँच और छः क्या कहती है, अगर धारा चार, पाँच, छः के तहत भी अगर आप आरोपी हैं तो इनके त, इन सब के त, जो दंड का विधान है ये धारा दस में ही दिया गया है। तो हम लोग एक बार देख लेते हैं चार, पाँच और छः धारा क्या होती है। धारा चार ये कहती है कि अस्थायी तौर पर बुलावा जिला बदल से, मतलब डीएम साहब ने आपको क्या कर दिया, जिला अधिकारी ने आपका जिला बदल कर दिया है, लेकिन आपका आपको पता चलता है कि आपके घर में कोई बीमार है या किसी की डेथ हो गई, किसी का देहांत हो गया, तो डीएम आपको कम समय के लिए बुलाएंगे तुरंत ना। अब आपको डीएम बुला लिए जिले में, अब आप भाई दो चार दिन के लिए आपको आदेश हुआ होगा, लेकिन अब आप आ गए, आप आदेश का उल्लंघन कर रहे हैं, आप जा ही नहीं रहे हैं, ना, ये जिला छोड़ ही नहीं रहे, कोई अपराध कर दिए उसके बावजूद, तो ये धारा चार में आएगा ना। जब आपको डीएम वापस जिले में बुला बुलाते हैं आ, किसी कारण के वश या कोई कार्रवाई के लिए, लेकिन उसके बावजूद आप आते हैं जिले में वो काम करने के लिए और कोई उल्टा पुल्टा काम करके जो है लोक शांति को भंग कर देते हैं, तो धारा चार लगेगी आपके ऊपर। उसके बाद में धारा पाँच क्या है? धारा पाँच कहती है कि अवधि को बढ़ाया जाना, मतलब अगर डीएम जिलाधिकारी चाहेंगे तो जो छः महीने के लिए आपको बाहर किया गया है इसको दो साल तक के लिए बढ़ाया जा सकता है और एक बार में छः महीने तक ही बढ़ाया जाएगा। मतलब पहले आपको जिला बदल किया गया छः महीने के लिए, फिर उसको छः महीने और बढ़ा दिया जाएगा, आप छः महीने ज़िले से और बाहर रहेंगे, उसके बाद में छः महीने और, मतलब चार बार छः छः करके बढ़ाया जा सकता है। आपको ज़िले से बाहर रहना पड़ेगा अगर आप गुंडा हैं तो। और मान लो अब धारा छः क्या कहती है कि अगर आपको मजिस्ट्रेट के खिलाफ अपील करनी है तो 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 मजिस्ट्रेट के खिलाफ जब आप जो है कोई शिकायत करते हैं तो आपको आयुक्त या कमिश्नर के पास जाना पड़ता है। मतलब <coughs> जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं, जो जिलाधिकारी होते हैं, इनकी भी आप शिकायत कर सकते हैं धारा छः के तहत, लेकिन आपको पंद्रह दिन के भीतर जो कमिश्नर होते हैं, जिनको आयुक्त कहा जाता है, जो मंडल में बैठते हैं, तो वहाँ पर आपको जाकर कमिश्नर के पास डीएम की शिकायत आप कर सकते हैं, जिसको जिलाधिकारी जिलाधिकारी की शिकायत आप आयुक्त के पास या कमिश्नर के पास कर सकते हैं, लेकिन आपको पंद्रह दिन के भीतर ही करनी पड़ेगी। तो जब ये धारा चार पाँच और तीन चार पाँच या छः के जब अपराधी होते हैं तो इसका दंड किसमें मिलता है? धारा दस में, जिसमें आपको तीन साल तक का कारावास हो सकता है, जो छः महीने से कम का नहीं होगा, मतलब छः महीने छः महीने की सज़ा भी हो सकती है। मतलब कि आपको ये जो प्रक्रियाएं दी गई हैं गुंडा अधिनियम में, इनको आपको फॉलो करना है, आदेश को मानना है। जब भी जो आदेश देता है जिलाधिकारी उसको आपको मानना है, अन्यथा आपको दंडित किया जाएगा। तो आज हम लोगों ने जानने की कोशिश की कि गुंडा अधिनियम क्या है। गुंडा अधिनियम की धारा दो में परिभाषा दी गई है, धारा तीन में निष्कासन, जब आपका जिला बदल कर दिया जाएगा आपको जिला बदल कर जाना पड़ेगा। उसके बाद में धारा तीन चार क्या है, धारा चार में है कि आपको जब जिला बदल कर दिया जाएगा तो अस्थायी तौर पर अस्थायी तौर पर आपको ज़िले में फिर बुलाया जा सकता है, किसी कारणवश आपको ज़िले में आना है और आदेश का पालन करना है। और धारा पाँच में क्या है, आपकी अवधि को बढ़ाया जा सकता है, छः महीने से बढ़ा करके उसे छः बारह महीने या अट्ठारह महीने या चौबीस महीने किया जा सकता है, लेकिन एक बार में छः ही महीने बढ़ा सकते हैं। ये अधिकार केवल जिलाधिकारी के पास होता है। उसके बाद में धारा छः में है कि अगर आपको जिलाधिकारी या मजिस्ट्रेट की शिकायत करनी है तो आपको आयुक्त के पास या कमिश्नर के पास पंद्रह दिन के भीतर करेंगे। और धारा दस में क्या है, दंड का विधान है कि जब आप तीन चार पाँच और छः धाराओं के तहत अपराधी कहे जाते हैं तो आपको दंड धारा दस में दिया जाता है, जो छः महीने से कम का नहीं होगा और तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है।